क्वेश्चन 2018 का सवाल है। Question says an object is placed at a distance of 40 centimetre from a concave mirror of focal length 15 centimetre. If the object is displaced through a distance of 20 centimeter towards the mirror, the displacement of the image will be, हमारे ऑप्शन है 30 centimetre away from the mirror, 36 centimetre away from the mirror, 30 centimetre towards the mirror, 36 centimetre towards the mirror. ये चार ऑप्शन अपने को दे रखे हैं। नाउ uh, सवाल सिंपल है, थोड़ा सा कैलकुलेशन इसमें करनी पड़ेगी, मुश्किल नहीं है कैलकुलेशन, बट कैलकुलेशन है, ठीक है। सो सिनेरियो ये है कि ये आपका मिरर अपने को ऐसे दे रखा है और इस मिरर की फोकल लेंथ दी है हमें 15 सेंटीमीटर। एक आपका जो ऑब्जेक्ट है वी वन कह लेते हैं, यू वन कह लेते हैं, ये रखा हुआ है आपने 40 सेंटीमीटर की दूरी पे, ठीक है। उसके बाद हमने तो इसका हमें वी निकालना पड़ेगा क्या है, ठीक है। उसके बाद हमने क्या किया, object is displaced through distance of 20 centimetre towards the mirror, तो ये भी दे दिया। तो इसके बाद हमने इसको यहाँ से यहाँ मूव किया और इसको हमने अब जिस जगह पे रखा वो you, you to कह लेंगे उसको, वो अब 20 सेंटीमीटर, टोटल 40 था, 20 मूव किया तो अब इसकी वैल्यू 20 सेंटीमीटर रह जाएगी, ठीक है। सो हमें बताना है कि इमेज का क्या होएगा। तो पहले वाले केस में जब हम we one की वैल्यू निकालेंगे, सो इसको आप यूज़ कर सकते हैं U one F divided by U one minus F, ये फॉर्मूला आप डायरेक्ट यूज़ कर लेंगे। सो यहाँ पे अच्छा you one की वैल्यू माइनस फोर्टी और ये माइनस ट्वेंटी लेंगे, दोनों का साइन यहाँ पे अपना माइनस होएगा, तो ये वैल्यू रख के अपने को वी वन की वैल्यू मिल जाएगी। सो you one है अपना minus forty multiplied by F जो है उसको आप लिखेंगे माइनस पंद्रह डिवाइडेड बाय you one, ये आएगा आपका माइनस फोर्टी और उसके बाद आएगा ये माइनस माइनस फिफ्टीन। सो इसे जब कैलकुलेट करेंगे तो ऊपर तो बनेगा forty multiplied by fifteen. Again मेरी सलाह ये होती है इसको मल्टीप्लाई डायरेक्टली मत करना, डिनोमिनेटर देखते हैं क्या आता है, कुछ ना कुछ कट जाएगा तो अपने को ज़रा लंबा काम करना नहीं पड़ेगा। सो ये बचेगा आपका forty plus fifteen, forty plus fifteen बचेगा माइनस ट्वेंटी फाइव। तो विच मीन्स आपकी we one की जो वैल्यू है ये हो गई फोर्टी, अच्छा एक फाइव इसका यहाँ कैंसिल हो जाएगा, यहाँ कैंसिल हो जाएगा, ये आ जाएगा माइनस चौबीस सेंटीमीटर वी वन की वैल्यू आ गई। तो यहाँ पे आपकी इमेज बनेगी, ठीक है। अब जब हमने इसको आगे मूव कर दिया तो you to की वैल्यू माइनस ट्वेंटी हो गई, तो उसके लिए हमें we to calculate करना पड़ेगा। सो we to की जो वैल्यू आएगी वो आएगी, इस फॉर्मूले में वैल्यू रख देंगे, minus twenty multiplied by minus fifteen divided by minus twenty minus minus fifteen. So ऊपर बचा uh, ये हो जाएगा plus twenty multiplied by fifteen, नीचे uh, इसको देखेंगे तो ये बचेगा आपका माइनस फाइव। तो ये कैलकुलेट करके आपकी थ्री और ये वैल्यू हो गई आपकी माइनस सिक्सटी सेंटीमीटर। नाउ अब सवाल ये है, यहाँ पे आपसे ये नहीं पूछा इमेज कहाँ बनेगी, सवाल ये है कि डिस्प्लेसमेंट ऑफ द इमेज कितना होएगा। तो नाउ अगर पहले 24 पे और अब अगर 60 पे बन रही है तो डिस्प्लेसमेंट हुआ है आपका 36 centimetre away from the mirror, ठीक है। तो पहले इमेज आपकी यहाँ से बन रही थी 24 पे और अब ये इमेज यहाँ से बन रही है 60 पे, तो आपका डेल्टा we जो है आपका वो हो गया 36 centimetre away from the mirror. तो दैट मीन्स आपका option number B would be the right answer.